नमस्कार, ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रहा है कि pawan singh की होगी गिरफ्तारी। जी हां दोस्तों, आप सही सुन रहे हैं और स्क्रीन पे तस्वीर देख रहे हैं कि जो कि नेशनल मीडिया आज तक यानी बिहार तक के माध्यम से ये खबर निकल के आ रहा है कि pawan singh की हो सकती है गिरफ्तारी चुनाव आचार संहिता उल्लंघन के मामले में। आप लोगों को पता है कि pawan singh काराकाट लोकसभा क्षेत्र से इस बार का चुनाव लड़ा था निर्दलीय, जिसमें उनपे एफआईआर दर्ज भी हुआ था लोकसभा क्षेत्र काराकाट के कई थाना से। जी हां दोस्तों, कम से कम छह थानों में pawan singh के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुआ था, इसलिए कि चुनाव प्रचार में रोड शो में pawan singh को जितना परमिशन मिला था गाड़ी ले जाने का, उससे ज्यादा गाड़ी pawan singh के रोड शो में आया हुआ था, जिसमें pawan singh के ऊपर एफआईआर दर्ज हुआ था। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बता दूं कि विक्रमगंज के एसडीपीओ का कहना था ये। जी हां दोस्तों, एसडीपीओ ने ये बताया था कि pawan singh को जितना अनुमति मिला था रोड शो करने के, जिसमें गाड़ी यूज करने का, उससे ज्यादा pawan singh के रोड शो में गाड़ी देखा गया। जी हां दोस्तों, उससे ज्यादा संख्या में गाड़ी थी रोड शो में, इसलिए pawan singh के ऊपर छह थानों में, अलग-अलग थानों में एफआईआर दर्ज हुआ था। ये खबर आप लोगों ने उस समय भी सुना था। उसी मामले में अभी सुनवाई होने वाला है। जी हां दोस्तों, ऐसा खबर निकल के आ रहा है कि pawan singh को विक्रमगंज के व्यवहार न्यायालय में कोर्ट नंबर थ्री में पेश होना पड़ेगा। इस बात पे अभी pawan singh ना ही pawan singh की टीम द्वारा कोई भी जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन ये खबर निकल के आ गया है। नेशनल मीडिया में ये खबर चलने लगा है कि pawan singh की हो सकती है गिरफ्तारी चुनाव आचार संहिता उल्लंघन के मामले में। जी हां दोस्तों, यही मामला था जो चुनाव के वक्त में हुआ था, जब pawan singh निर्दलीय काराकाट क्षेत्र से चुनाव लड़ रहे थे, जिसमें pawan singh तो जीत नहीं पाए, लेकिन एनडीए प्रत्याशी उपेंद्र कुशवाहा के वोट में सेंध लगाने में कामयाब हुए। जी हां दोस्तों, आप लोगों को पता है कि यही कारण भी बताया जा रहा था कि pawan singh सिर्फ काराकाट ही नहीं, आरा, औरंगाबाद, बक्सर सभी जिलों में जो बीजेपी की हार हुई है उसमें भी pawan singh का बड़ा हाथ माना जाता है और एनडीए प्रत्याशी उपेंद्र कुशवाहा के हार में भी बड़ा हाथ pawan singh का माना जाता है। और pawan singh दो नंबर पे रहे, जहां पे राजा राम सिंह सीपीआई माले के जो कैंडिडेट थे उन्होंने वहां पे चुनाव जीता। जी हां दोस्तों, और pawan singh की हार हुई। उसी समय ये केस दर्ज हुआ था, pawan singh पे एफआईआर हुआ था, जो केस फिर से खुल गया है, जिसमें pawan singh के ऊपर सुनवाई होने वाला है, pawan singh की पेशी होने वाली है, ऐसा खबर निकल के आ रहा है। और बाकी जो भी खबर निकल के आएगा आप लोगों को BFC News पे सुनने और जानने को मिलेगा। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय bhojpuri. चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए। जय हिंद।